नमस्कार दोस्तों, मैं रीटा चौधरी, ब्लेसिंग्स टीम दिल्ली से बोल रही हूँ। पुस्तक फ़कीर, लेखक RUZBEH N Bharucha, audio number 27 आज रुद्र एक ऐसे व्यक्ति को मिलने वाला था, जिसने हाल ही में एक ट्रेन एक्सीडेंट में अपना बेटा खो दिया था। वो आदमी शहर में रहता था, पर उसका एक दोस्त देशमुख पास में ही एक किराने की दुकान चलाता था। देशमुख ने रुद्र से विनती की थी कि वह उसके दोस्त वाधवानी से जितनी जल्दी मिल सके उतना ही बेहतर होगा, क्योंकि उसकी हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। वह अपने बेटे के दुख में डूबता जा रहा था और अपना काम धंधा बंद कर दिया था। उसकी पत्नी उसकी बिगड़ती सेहत को लेकर बहुत परेशान थी। देशमुख ने रुद्र को बताया कि वो आदमी अपने बेटे से बात करना चाहता है, कृपया आप उसकी मदद करें। रुद्र ने उसके दोस्त से मिलने का वादा तो कर दिया, लेकिन ये भी कह दिया, मैं नहीं जानता कि यह संभव हो पाएगा या नहीं। मतलब मैंने आज तक आत्माओं से बातचीत नहीं की। देशमुख ने कहा कि उसने रुद्र के बारे में बहुत कुछ सुना है और उसे पूरा विश्वास है कि वो उसके दोस्त की मदद कर सकता है। उसके दोस्त ने कई माध्यमों की मदद से अपने बेटे से बात तो करी है, लेकिन उसे विश्वास ही नहीं हो रहा कि ऐसा हुआ है। वो अपनी बर्बादी के कगार पर खड़ा है। उसकी जान उसके बेटे में बसती है। रुद्र ने देखा देशमुख किसी भी तरह से समझने को तैयार नहीं था और आखिरकार रुद्र ने उसके दोस्त से मिलने का वादा कर दिया। वास्तव में रुद्र के भीतर से भी किसी ने कोमल स्वर में कहा कि उस व्यक्ति से मिलो। रुद्र खुद को बहुत कमज़ोर महसूस कर रहा था। उसने कभी खुद को इतना कमज़ोर महसूस नहीं किया था। उसने बड़े मन से बाबा को पुकारा, बाबा, आप कहाँ हो? मेरे बूढ़े बाबा, मुझे आपकी बहुत याद आ रही है। ये माध्यम के सत्र उसकी सेहत पर भारी पड़ रहे थे। उसके बदन में बहुत दर्द रहती थी और अपने अंदर ऊर्जा के स्तर बनाए रखना बहुत मुश्किल होता जा रहा था। बाबा उससे अक्सर कहा करते थे, चारों ओर प्रकाश प्रसारित करने का ये कार्य प्राय माध्यम को अस्वस्थ व मानसिक थकान के अंधकार में खींच ले जाता है। रुद्र जानता था कि किस तरह बाबा भी कमज़ोर, बीमार व दर्द से पीड़ित रहते थे, पर फिर भी अपनी सेवा की टेक नहीं छोड़ते थे। बाबा की कोई खोज खबर ना थी। बाबा को वहाँ से गए तीन सप्ताह होने वाले थे। रुद्र ने खुद को समझाया, वे किसी जरूरतमंद की सहायता करने गए होंगे, जैसे वो मेरी मदद के लिए आए थे। माध्यम का काम करते हुए रुद्र पहले से कमज़ोर हो गया था, पर उसे अपनी बिखरती ताकत को सहेजना भी आ गया था।
वे लोगों से निश्चित अंतराल पर मिलता और उनके दौरान कुछ पढ़ता या टीवी पर मनोरंजक कार्यक्रम देखता, ताकि अपने बच्चों की या उसके माध्यम से बाबा के पास आ रहे मामलों की याद न सताए। चैनलिंग सत्रों के लिए आए व्यक्तियों द्वारा पूजा की बेदी पर छोड़े गए लिफाफों में रुद्र ने देखा कि काफ़ी धन था, जिससे बड़े आराम से तीन महीने का किराया दिया जा सकता था। और अगर सब ऐसा ही चलता रहा तो रुद्र ने सोचा कि अभी तो सितंबर है, वो बाबा के साथ इस खूबसूरत जगह पर अगले साल मार्च तक रह सकता था। लेकिन सितंबर याद आते ही उसे याद आया कि इस महीने उसकी बेटी का जन्मदिन है और नवंबर में उसके बेटे का जन्मदिन है। कभी किसी समय ये दो महीने उसके लिए पूरी दुनिया से बढ़कर हुआ करते थे और अब वे किसी भयंकर सपने से कम ना थे। इसलिए वो अखबार नहीं लेता था और अपने कैलेंडर से सितंबर और नवंबर के महीनों वाले पन्ने फाड़ दिया करता था। बरसों से वह अपने बच्चों के जन्मदिन की व्यग्रता से प्रतीक्षा करता आया था, लेकिन अब उसे लगता था मानो किसी ने उसे गहरे अवसाद में डुबो दिया है। इसीलिए उसने सोच समझकर तय किया कि वे पूरे महीने की तारीखों के बारे में अनजान बना रहेगा। यदि उसे तारीख ही नहीं पता होगी तो उसे ये भी नहीं पता होगा कि उनका जन्मदिन आने वाला है या निकल चुका है। इस तरह दिल को चोट लगने की संभावना कम हो जाती है। हालाँकि खत्म कभी नहीं होती, बस दर्द थोड़ा घट जाता है। ये कितनी अजीब बात है कि प्यार सच्चा व निस्वार्थ हो तो उससे जुड़ी पीड़ा कभी नहीं मिटती। ये और भी गहन और स्थायी होती चली जाती है और इंसान की को अंदर से खोखला कर देती है। पर रुद्र निश्चित तौर पर जानता था कि जब वे सब भौतिक जगत से चले जाएँगे तो आत्मा के जगत में उनका फिर से मिलन होगा और वह साथ साथ हमेशा के लिए रह सकेंगे। सच सामने आ जाएगा और वो मुक्त हो जाएगा और एक साथ आध्यात्मिक रूप से समृद्ध होने का अवसर मिलने की संभावना उसके दिल को बड़ी राहत देती थी। कई बार रुद्र सोचता था कि क्या अब भी बच्चे उसे अपने जन्मदिन पर याद करते होंगे या उन्होंने भी उसके खिलाफ तोड़ मरोड़ कर पेश किए गए तथ्यों व बेबुनियाद आरोपों को सच मान लिया है। क्या वे भी ये मानने लगे हैं कि वह कोई स्नेही पिता ना होकर पिता के भेष में एक राक्षस था?
रुद्र ग्यारह साल तक <clears throat> उनके लिए पिता के साथ साथ माँ भी बनकर रहा था। उसने अपनी आत्मा तक उन पर निछावर कर दी थी। क्या उसका प्यार उसके खिलाफ उगले हुए जहर और नफरत पर भारी रहा? उसने ऐसे कई मामले सुने थे जहाँ बच्चे बचपन में मिले प्यार व लगाव को भुलाकर वही सोचने लग जाते हैं जो उनके दिमाग में भर दिया जाता है। रुद्र ने सिगार चबाते हुए गहरी सांस ली। रात बहुत हो चुकी थी, वह अपने कमरे में था। सुनहरे रंग का की ज्वाला और सिगार की चमचमाती चिंगारी ही अंधेरे में उजाला दे रही थी। बाहर कोई चाँद नहीं था, चारों ओर अंधेरे का साम्राज्य था। वह केवल होले से फुसफुसाती लहरों का स्वर सुन सकता था। उसे याद है कि जब भी वह अपने बच्चों को अंधेरे के बारे में समझाता तो वे शर्म से लाल हो जाते। वे उनसे कहता, ये अंधेरा कुछ ऐसा ही होता है, मानो किसी ने कौवे के पिछ पिछवाड़े को सूरज की धूप में जलाकर काला कर दिया हो। <clears throat> वे शर्माते और दबी हँसी हँसते। वे अब उस हँसी के लिए तरसता है। उसे बरामदे में हल्ला मचाते दोस्तों की आवाज़ सुनाई दी और उसने सोचा कि अगर वे उसके साथ ना होते तो बेशक वह कितना अकेला होता। उसने सिगार निकाला और पीठ को पीछे टिकाकर आराम दिया। वह आज कई मील की सैर करके आया था। आकाश में बादल होने के कारण वह देर शाम तक टहलता रहा। आज बाबा की बहुत याद सताई। बेशक वह जानता था कि बाबा हमेशा उसके साथ रहते थे, पर वह उनसे बात करना चाहता था, सेवा करना चाहता था, उनके पैर दबाना चाहता था, उनकी बुद्धिमत्ता से भरी बातें और उसकी पाक कला के बारे में उनके चुटकुले सुनना चाहता था। वह उनके आभा मंडल व ऊर्जा की कमी को महसूस कर रहा था। उसने आँखें बंद कर प्रार्थना की। उस वृद्ध के आगे हाथ जोड़े कि वे उसके भीतर ऊर्जा प्रवाहित करें और उसके शरीर के रोम रोम से इस अवसाद व जड़ता को निकालकर बाहर करें। कुछ पलों के बाद रुद्र ने आह भरी। वे बाबा की ऊर्जा व उपस्थिति को अनुभव कर सकता था। वे जानता था कि वे कहीं आसपास ही थे। वे मुस्कुराया। उसे पक्का यकीन था कि बाबा भी उसे देखकर मुस्कुराए होंगे। उसे अपने अंदर से आवाज़ आई, सारे जवाब तुम्हारे अपने ही अंदर हैं, कहीं बाहर नहीं। आभा मंडल, चक्र, अलौकिक तत्व, नया युग, पिरामिड, टैरो, चैनलिंग और इनके जैसे सारे शब्दों को भूलकर बुनियादी शब्द से नाता जोड़ो। वह है शून्य की अवस्था। उसी शून्य में तुम्हें परमात्मा के दर्शन होंगे। उसने उसी शून्य से सब कुछ रचा है और तुम्हें उस तक पहुँचने के लिए इसी शून्य से होकर निकलना होगा। अगली सुबह रुद्र अपने जाने पहचाने आसन पर जा बैठा और सिर पर बांधना बाँध लिया। फिर वह गहन ध्यान में मगन हो गया। वह जानता था कि शोक मगन पिता से होने वाला ये सत्र कितना महत्वपूर्ण और चुनौती से भरा होने वाला है। वह निश्चित तौर पर नहीं जानता था कि वह उसके स्वर्गवासी पुत्र से संप्रेषण कर भी पाएगा या नहीं, पर वह अपनी ओर से कोई कमी नहीं छोड़ना चाहता था। वह वृद्ध भी तो उससे यही चाहता था। बेटा, ईश्वर हमारी नियत और प्रयास देखते हैं। सफलता कार्मिक हो सकती है। हो सकता है कि आपको श्रेष्ठ से श्रेष्ठ प्रयास का भी कोई फल ना मिले, क्योंकि हो सकता है कि उस चरण के दौरान सफलता कार्मिक योजना में ना रही हो। इस प्रकार अपने जीवन को सबसे बेहतरीन प्रयास दो और उसके बाद शांत रहो। तो रुद्र अपने मृत पुत्र के शोक में बिखरे हुए पिता को सांत्वना देने के लिए अपना सारा केंद्र व ऊर्जा देने जा रहा था। रुद्र ने बरामदे में बाहर ब्लॉन्डी की हलचल को कर सुनी। उसने आँखें बंद कर बाबा से प्रार्थना की कि वे उसे अपनी ऊर्जा प्रदान करें, अपनी उपस्थिति व मार्गदर्शन द्वारा शोक संतृप्त पिता को आश्रय दें। रुद्र ने आग्रह किया था कि देशमुख भी साथ आए, चाहे उसे बाहर बैठकर सागर की ही की लहरों को ही निहारना पड़े, उसके दोस्तों को संग, संगति ही क्यों ना देनी पड़े। रुद्र किसी वृद्ध की आस में था, पर वर्धमान तो सैंतालीस से ज़्यादा नहीं दिखता था। उसका गेहुआ रंग और काले बाल अच्छी तरह निखारे गए थे। उसकी आँखों में देखते ही रुद्र ने उसके मन मन में चल रहे सारे भाव देखे व बांट लिए। बेशक वह अवसाद, दुख, बेचारगी व कुंठा में डूबा था, पर एक भाव सभी भावों से ज़्यादा ताकतवर दिखा। जाने क्यों वह स्वयं को धिक्कारता रहता था। रुद्र चाहकर भी इन सब भावनाओं को अपनी ओर आने से रोक नहीं पाता था। ठीक इसी तरह सत्र के दौरान चेतन व अवचेतन रूप से माध्यम को उदासी, गुस्सा, नपुंसकता व नकारात्मकता जैसे भावों को भी स्वीकारना पड़ता था।
इस प्रकार ये एक साझा अनुभव हो जाता। जो लोग सत्र के लिए आते थे, वे तो मन हल्का करके आशा व उम्मीद की किरण लेकर लौट जाते, पर माध्यम बुरी तरह से व्याकुल और दुर्बल हो जाता। पर बाबा भी तो अक्सर रुद्र को चेतावनी देते थे, अगर तैरना चाहते हो तो पानी में भीगने के लिए तैयार रहो, उससे कैसे बचोगे? रुद्र ने गहरी सांस लेकर गर्दन हिलाई और उस व्यक्ति को बैठने का संकेत किया। फिर उसने अपनी आँखें बंद की ताकि साई की ऊर्जा उसके पोर पोर में समा जाए और वह एक स्पष्ट, सटीक और बेहतर माध्यम बन सके। कभी कभी कुछ खास मौकों पर जब वह बुरी तरह से पस्त हो जाता था तो उसने अनुभव किया कि संदेश तो मिलता था, पर वह उसमें छिपे संदेश को नहीं पढ़ पाता था। जब ऊर्जा शक्तिशाली होती तो रुद्र सामने बैठे व्यक्ति का अतीत, वर्तमान व भविष्य खुली किताब से जैसा बांच लेता था। फिर चाहे वह उसके जीवन का आध्यात्मिक, मानसिक, भावात्मक या भौतिक कोई भी पहलू क्यों ना हो। बंद आँखों में रुद्र को बाबा के कहे शब्द याद आए। याद करो कि अक्सर मेहर बाबा क्या कहते हैं। ईश्वर तो बहुत दयालु है, पर बेटा उस तक जाने का रास्ता बड़ा निर्दयी है। सादगी, सरलता और शुद्धता की ओर लौटो और स्वयं परमात्मा बन जाओ। ये भी मत भूलो कि ध्यान व प्रार्थना के माध्यम से न केवल व्यक्ति के बचे हुए कर्मों का नाश होता है, बल्कि वे अपने आसपास एक सुरक्षा कवच भी बना पाते हैं। या तो प्रार्थना से उनके कष्ट दूर हो जाते हैं और अगर नहीं होते तो प्रार्थना उन्हें अपने संकट का अनुकंपा, विनोदशीलता व सकारात्मक स्वीकृति के साथ सामना करने के लिए शक्ति, विवेक, प्रेम व करुणा प्रदान करती है। तो दोस्तों, बाबा के इस उपदेश के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। रुद्र के माध्यम से बाबा ने वाधवानी को उसके बेटे से संपर्क कैसे करवाया और देह छोड़कर जाने वाली आत्माओं की उन्नति में हम कैसे सहायक हो सकते हैं, जानेंगे नेक्स्ट ऑडियो में। Thank you friends.